जैसा कि मैंने लगातार पहले से आपको बताया था कि जल्द ही uphesc उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग सहायक आचार्य या असिस्टेंट प्रोफेसर की पदों पर भर्ती निकालेगा और आज उसकी ऑफिशियल जानकारी मिल रही है। तो अब आपके पास समय बहुत ही कम है, जल्द ही हम बात करेंगे पूरे प्रोसेस पे क्या है, कितने पोस्ट पे भर्ती आ रही है और किस किस माह में आने वाली। आइए देखते हैं। सबसे पहले क्या है कि प्रवक्ता के 917 पदों पर, कितने पदों पर, ये देखो सामने लिखा हुआ है कि 917 पदों पर भर्ती आपके सामने है यहाँ पर ये। तो ये देखिए 917 पदों पर भर्ती की प्रक्रिया शुरू। प्रदेश के 321 सहायता प्राप्त महाविद्यालयों, कितने 321 सहायता प्राप्त महाविद्यालयों में असिस्टेंट प्रोफेसर की नई भर्ती के लिए प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग को उच्च शिक्षा निदेशालय ने सैंतीस विषयों में असिस्टेंट प्रोफेसर के 917 पदों का अधियाचन भेजा है। आयोग ने एजेंसी चयन के लिए मंगलवार को विज्ञापन जारी कर दिया गया है। जुलाई में ऑनलाइन आवेदन लेने की तैयारी है। कब, यानी कि आपकी जो वैकेंसी है वो कब आने वाली है? जुलाई में। तो बहुत दिन समय नहीं बचे हैं। एजेंसी के माध्यम से ही ऑनलाइन आवेदन, लिखित परीक्षा, साक्षात्कार और अंतिम चयन परिणाम घोषित करने की कार्रवाई की जाएगी। टोटल सब काम एजेंसी के माध्यम से होगा। आयोग ने इच्छुक एजेंसी से इकतीस मई तक आवेदन मांगे हैं। एजेंसी चयन के बाद ऑनलाइन आवेदन की तैयारियों में एक महीने का समय लगेगा। फिलहाल आयोग में फिफ्टी संख्या जो पचास के सैंतालीस विषयों पर दो हज़ार एक पदों की भर्ती चल रही है, कई विषयों के परिणाम आ भी गए हैं और कई विषयों की परेशानी न हो। ये भर्ती जुलाई में पूरी हो जाएगी। पिछली बार विज्ञापन संख्या पचास में ऑनलाइन आवेदन में तकनीकी परेशानी हुई थी। इस बार वो कमियां दूर की जाएंगी ताकि ऑनलाइन आवेदन समय से पूरा हो सके। आयोग की सचिव वंदना त्रिपाठी का कहना है अध्याचन मिल चुका है और अगले महीने एजेंसी का चयन कर जुलाई में आवेदन शुरू करने की तैयारी है। यानी कि मोटी मोटी बात आप ये समझिए कि आपकी जो भर्ती है वो कब आनी है, विज्ञापन कब आना है, जुलाई में। और अभी कितने पद हैं इनके, 917 पद हैं। तो आप अपनी तैयारी को उसी हिसाब से बिल्कुल डिलेकेट कर लीजिए। देखिए पहले देख लेते हैं सूचना वास्तव में सत्य है क्या है। तो ये देखिए, ये कोई फेक नहीं है, ये आपका उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग अठारह न्यायमार्ग प्रयागराज दिनांक तेईस में, यानी कल का लेटर है, कल की विज्ञप्ति है। उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग द्वारा सहायक आचार्य पदों, देखिए ये लिखा हुआ सहायक आचार्य पदों हेतु शीघ्र ही विज्ञापन किया जाना है।
जिसके प्रति ऑनलाइन आवेदन पत्र प्राप्त करना, आवेदकों की लिखित परीक्षा, साक्षात्कार, तदुपरांत अंतिम चयन परिणाम घोषित किए जाने संबंधी कार्य किए जाने, सब कुछ काम इसके माध्यम से होगा। ऑनलाइन आवेदन पत्र प्राप्त करना, आवेदकों की लिखित परीक्षा और साक्षात्कार और अंतिम परिणाम घोषित किए जाने संबंधी कार्य हेतु निविदा आमंत्रित की जाती है। प्रश्नगत विज्ञापन से संबंधित किए जाने वाले कार्य एवं संपूर्ण विवरण आयोग की वेबसाइट पर एवं पोर्टल पर उपलब्ध है। इच्छुक दिनांक चौबीस पाँच दो हज़ार बाईस से इकतीस पाँच दो हज़ार बाईस तक कार्यालय अवधि में अपना तकनीकी बिड व वित्तीय प्रस्ताव सचिव उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग प्रयागराज को उपलब्ध कराएं। उक्त तिथि के बाद निविदाओं पर कोई विचार नहीं किया जाएगा। एजेंसी द्वारा किए जाने वाले संपूर्ण विवरण आयोग की वेबसाइट पर पोर्टल पर उपलब्ध हैं। इतना इतना यानी कि थर्टी फर्स्ट मई तक एजेंसी का चयन हो जाना है और उस एजेंसी के चयन के बाद ही यानी कि पाँच दिन में चयन हो जाएगा और जल्द ही एक महीने में पूरी प्रक्रिया लगभग पूरी जाएगी और आपका विज्ञापन जुलाई में आ जाएगा, इस बात की पूरी संभावना है। नौ सौ सत्रह पद हैं, आप ये जानते हैं पैटर्न पुराना ही है, अभी पैटर्न में कोई बदलाव इस बार भी नहीं है, तो उस पैटर्न के हिसाब से आपको पढ़ाई करनी है, जिसमें से मैथ्स को छोड़ दें तो बाकी सब्जेक्ट में 120 सब्जेक्ट के क्वेश्चन सॉरी 120 टोटल होंगे। तो जो आपके सब्जेक्ट और अन्य की बात कर रहे हैं हम लोग, तो उसमें आपका जो पहले की तरह होता था वही यहाँ पर भी रहेगा, है ना। नाइन्टी थर्टी यानी कि कुल मिला के मैथ्स में डिफरेंस रहता है, बाकी में सेम। तो आप में जो बाकी सब्जेक्ट हैं, बाकी में जो आपका सत्तर और तीस का फार्मूला है जो भी है, कुल मिला के तीस प्रश्न अभी भी इसमें भी कोई बहुत बड़ा बदलाव नहीं है। अभी भी तीस प्रश्न आपके जीएस के आने आने हैं, है ना। तो बाकी आपके सब्जेक्ट रहेंगे तो तीस मल्टीप्लाई टू यानी कि साठ क्वेश्चंस आपके साठ नंबर जीएस के हैं। हालांकि क्वेश्चन वो तीस ही होते हैं, तो तीस क्वेश्चंस का मतलब है कि आप कुछ लोगों का इस बार जीएस की वजह से ही रुका है। तो प्लीज़ जो मैं ब्रह्मास्त्र सीरीज़ करा रहा हूँ वो सिर्फ यूपी PCS के लिए नहीं है, वो हर एक एग्जाम के लिए। तो आप अगर इसमें सिलेक्शन चाहते हैं तो ब्रह्मास्त्र सीरीज़ को घोट के रट के पी जाइए, और बाकी विज्ञापन आने के बाद uphesc special GS में अलग से कराऊंगा। फिर भी अभी ब्रह्मास्त्र सीरीज आप घोट के पियाइए और अपने सब्जेक्ट पर बहुत बेहतरीन पकड़ बनाइए, तब जा कर के आपका कहीं सिलेक्शन होगा। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद। आज के लिए इतना ही।